मॉर्निंग। आज हम कक्षा सात विज्ञान के पाठ एक पौधों में पोषण को समझेंगे। सभी जीवित प्राणियों को विविध गतिविधियों के लिए ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है और हम जानते हैं ऊर्जा भोजन से प्राप्त होती है। तो क्या जिस तरह माँ हमारे लिए भोजन बनाती है उसी तरह पेड़ पौधे के लिए भी कोई भोजन बनाता है? तो उत्तर है नहीं, पेड़ पौधे अपना भोजन स्वयं बनाने में सक्षम है। इस बात को समझने के लिए हमें प्रकाश संश्लेषण समझना होगा। पौधों की हरी पत्तियों में भोजन का संश्लेषण होता है, इसलिए इन हरी पत्तियों को भोजन उत्पादन का कारखाना या खाद फैक्ट्रियाँ भी कहते हैं। हरी पत्तियों में एक प्रकार की संरचना क्लोरोप्लास्ट पाई जाती है, जिसमें हरे रंग का एक वर्णक क्लोरोफिल पाया जाता है, जो कि आप चित्र में देख रहे हैं। यह सिर्फ पौधों में पाया जाता है और यह प्रकाश का अवशोषण कर प्रकाश संश्लेषण में सहायता प्रदान करता है। सूर्य का प्रकाश पौधों के लिए आवश्यक है। इस बात को सिद्ध करने के लिए हम एक क्रियाकलाप कर सकते हैं। दो गमलों में हम एक तरह के पौधे लेकर एक गमले को कक्षा के अंदर छाया में और दूसरे को बाहर प्रकाश में पाँच से सात दिन तक रखने पर हम पाते हैं कि उनका नियमित ध्यान रखने पर भी कक्षा के अंदर रखा हुआ पौधा मुरझा जाता है, पर बाहर रखा पौधा सूर्य का प्रकाश मिलने के कारण स्वस्थ रहता है, जैसा कि हम चित्र में देख रहे हैं। तो आइए अब हम जानते हैं पौधों को भोजन बनाने के लिए किन कच्चे पदार्थों की आवश्यकता होती है। क्लोरोफिल वर्णक जो पौधों की हरी पत्तियाँ में पाई जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड जो वायु में उपस्थित होता है, जल एवं खनिज जो मिट्टी से पौधे के जड़ द्वारा अवशोषित किए जाते हैं, एवं सूर्य का प्रकाश भी पौधों के लिए अनिवार्य है। अब हम प्रकाश संश्लेषण को परिभाषित कर सकते हैं। हरे पौधों द्वारा सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में क्लोरोफिल, कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल का उपयोग कर भोजन बनाने और ऑक्सीजन को छोड़ने की प्रक्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। इसे हम एक समीकरण द्वारा भी दर्शा सकते हैं, जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है। Six C O two plus twelve H two O in presence of sunlight and chlorophyll gives C six H twelve O six plus six O two plus six H two O. यह प्रकाश संश्लेषण का समीकरण है। यहाँ पर जो ऑक्सीजन है वो प्रकाश संश्लेषण के द्वारा विमुक्त हो रहा है। यह ऑक्सीजन ही वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का संतुलन बनाए रखता है। अब एक क्रियाकलाप द्वारा हम प्रकाश संश्लेषण के लिए क्लोरोफिल आवश्यक है यह जानने का प्रयास करेंगे। इसके लिए हम क्रॉटन की चित्तीदार पत्ती को लेते हैं, जैसा कि हम चित्र में देख रहे हैं। उसे बीकर में डालकर कुछ देर उबालते हैं, फिर उसे अल्कोहल वाले टेस्ट ट्यूब में डालते हैं और वाटर बाथ में गर्म करते हैं। वाटर बाथ में गर्म करने का मतलब है अल्कोहल वाले टेस्ट ट्यूब को बीकर के गर्म पानी में डालकर गर्म करना। इससे क्लोरोफिल पत्तियों से निकलकर अल्कोहल में घुल जाता है। रंगहीन पत्ती को पानी में अच्छी तरह धोने के बाद इस पर आयोडीन की कुछ बूंदें डालते हैं। हम पाते हैं कि हरी पत्तियों वाला भाग गाढ़े नीले रंग का हो जाता है। इसका अर्थ हुआ सफ़ेद पत्तियों वाले भाग में क्लोरोफिल नहीं रहने के कारण न तो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया हुई, न स्टार्च का निर्माण हुआ। अतः क्लोरोफिल प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक है। अब दिए गए प्रश्नों पर हम चर्चा करते हैं। पहला प्रश्न है, हरे पत्तियों में ऐसा क्या पाया जाता है जो उसे प्रकाश संश्लेषण करने में सक्षम बनाता है? इसका उत्तर हुआ, हरे पत्तियों में क्लोरोफिल पाया जाता है जो उसे प्रकाश संश्लेषण करने में सक्षम बनाता है। दूसरा प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण के लिए जरूरी कच्चे पदार्थ के नाम लिखें। प्रकाश संश्लेषण के लिए जरूरी कच्चे पदार्थ क्या हैं? क्लोरोफिल, कार्बन डाइऑक्साइड, जल एवं सूर्य का प्रकाश। तीसरा प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को समीकरण द्वारा दर्शाएँ। तो इसके लिए समीकरण हमने देखा क्या है, six C O two plus twelve H two O in presence of sunlight and chlorophyll gives C six H twelve O six plus six O two plus twelve H two O. यह प्रकाश संश्लेषण का समीकरण है। हमने देखा प्रकाश संश्लेषण में पौधे वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं। तो आइए जानते हैं पत्तियां कार्बन डाइऑक्साइड कैसे लेते हैं। पत्तियों के दोनों ऊपरी तथा निचली भाग में छोटे-छोटे छिद्र होते हैं जिसे रंध्र कहते हैं। ये द्वार कोशिकाओं द्वारा घिरे होते हैं, जैसा कि हम चित्र में देख रहे हैं। ये रंध्र हुआ और ये द्वार कोशिकाएं द्वारा रंध्र घिरे हुए हैं। इनके द्वारा ही कार्बन डाइऑक्साइड पत्तियों में प्रवेश करती है। पत्तियों में जल खनिज वाहिकाओं द्वारा पहुंचाए जाते हैं, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण में उनकी भी आवश्यकता होती है। प्रकाश संश्लेषण का बहुत महत्व है। यह नहीं होता तो पृथ्वी पर पाए जाने वाले समस्त जीव नष्ट हो जाएंगे, क्योंकि सभी जीवों का अस्तित्व प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से पौधों द्वारा निर्मित भोजन पर ही निर्भर करता है। भोजन के अतिरिक्त परम आवश्यक ऑक्सीजन भी प्रकाश संश्लेषण के द्वारा निर्मित होता है। इससे कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का वायुमंडल में संतुलन बना रहता है। पेड़ पौधे के महत्व को देखते हुए हम वन रोपण, वन महोत्सव आदि मनाते हैं।
अब बच्चों, क्या अन्य रंग के पत्ते भी प्रकाश संश्लेषण करते हैं? तो इसका उत्तर है हाँ, अन्य रंग की पत्तियां में भी क्लोरोफिल होता है, परंतु अन्य वर्णक क्लोरोफिल के रंग को ढक लेते हैं और इस तरह क्लोरोफिल रहने के कारण अन्य रंग की पत्तियां में भी प्रकाश संश्लेषण होता है। बरसात में आपने तालाब में जल के ऊपर हरे पदार्थ को देखा होगा, इसे शैवाल कहते हैं। इनमें भी क्लोरोफिल होता है और यह भी प्रकाश संश्लेषण के द्वारा भोजन बनाते हैं। अब दिए गए फिर दो प्रश्नों पर हम चर्चा करते हैं। पहला, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में पत्ती कार्बन डाइऑक्साइड कैसे ग्रहण करती है? तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में पत्ती कार्बन डाइऑक्साइड रंध्र के द्वारा ग्रहण करती है। दूसरा प्रश्न है, क्या रंग बिरंगी पत्तियां में भी प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है? हाँ, अभी हमने देखा रंग बिरंगी की पत्तियों में भी प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है। तो आज हमने देखा हरे पौधे अपना भोजन स्वयं संश्लेषित करते हैं और इस पोषण की विधि को हम स्वपोषण कहते हैं तथा ऐसे जीव को स्वपोषी कहते हैं। दूसरी तरफ ऐसे जीव जो अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकते वे परपोषी कहलाते हैं तथा उनका पोषण का विधि परपोषण या विषम पोषण कहलाता है। हम विषम पोषी पर चर्चा अगली कक्षा में करेंगे। Thank you.